Hello friends, the jansuchak के यूट्यूब चैनल पे मैं दीपेंद्र आप लोग का स्वागत करता हूं। आज हम मध्यप्रदेश के पार्ट फोर के बारे में बात करेंगे, जिसमें हमारा टॉपिक होगा मध्यप्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान। यह जो सीरीज़ है यह आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें मध्यप्रदेश jail prahari एग्ज़ाम जो आपका नवंबर में होने वाले हैं, इसमें पिछले साल के आए हुए क्वेश्चन भी आपके महत्वपूर्ण प्रश्न सीरीज़ में डाले गए हैं, जिन्हें आप देख सकते हैं। तो चलिए हम देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, मध्यप्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान। तो वर्तमान में मध्यप्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं दोस्तों? तो मध्यप्रदेश में वर्तमान में 12 राष्ट्रीय उद्यान हैं। मध्यप्रदेश में वर्तमान में नेशनल पार्क्स 12 हैं। आगे, मध्यप्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? तो मध्यप्रदेश का जो पहला राष्ट्रीय उद्यान जिसका गठन किया गया था वो था कान्हा किसली। और कान्हा किसली कहाँ है दोस्तों? तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है मंडला में। ठीक है, इसका जो गठन हुआ था तो इसका गठन पहले अभ्यारण्य के रूप में 1933 में किया गया था। याद रखिएगा, कान्हा किसली अगर पूछेगा अभ्यारण्य कब बना तो 1933 में बना। और पूछेगा मध्यप्रदेश का यह राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया या मध्यप्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया गया, तो इसे 1955 में राष्ट्रीय उद्यान के तौर पे दर्जा दिया गया। और ये भी याद रखिएगा कि राष्ट्रीय उद्यान या अभ्यारण्य जो घोषित करने का अधिकार होता है किसी भी क्षेत्र को, तो वह राज्य सरकार के पास होता है। अगला, मध्यप्रदेश का सबसे नया राष्ट्रीय उद्यान, सबसे नया राष्ट्रीय उद्यान यानी दोस्तों बारहवां या ट्वेल्थ, ट्वेल्थ नंबर या बारहवें नंबर का जो राष्ट्रीय उद्यान है वह है आपका पालपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान। और यह कहाँ है? तो यह श्योपुर में है। ठीक है, और इसका गठन हुआ था दिसंबर 2018 में। याद रखिएगा, दिसंबर 18 में पालपुर कूनो को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में दर्जा दिया गया। आगे दोस्तों, अब हम देखते हैं मध्यप्रदेश के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान, उनके स्थान, उनके स्थापना वर्ग और कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान में टाइगर प्रोजेक्ट चल रहा है उसके बारे में हम देखते हैं। तो पहला हमारा है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। तो कान्हा किसली कहाँ है दोस्तों? मंडला में, हम ऊपर देख चुके हैं। इसकी स्थापना राष्ट्रीय उद्यान के तौर पे कब हुई? तो 1955 में हुई। ठीक है, फिर ये याद रखिएगा, ये श्रेणी देखिएगा लिस्ट यहाँ पे, इसमें उसी उसी राष्ट्रीय उद्यान में आपका सन दिया हुआ है जो प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित है या जिन राष्ट्रीय उद्यान में प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है। तो आपका पहला हो गया कान्हा किसली मंडला, 1955 में इसकी स्थापना, और 1974 में यहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। प्रोजेक्ट टाइगर के बारे में हम आगे वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। अब अगला है आपका माधव राष्ट्रीय उद्यान। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है दोस्तों? तो ये शिवपुरी में है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन।
अगला है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया में है और इसकी स्थापना हुई थी 1968 में। एक फैक्ट इसके बारे में ये भी याद रखिएगा दोस्तों कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक बाघ घनत्व में कहाँ पाए जाते हैं, तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। तो सबसे ज़्यादा बाघों का घनत्व किस राष्ट्रीय उद्यान में है, तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में सबसे ज़्यादा बाघों का घनत्व है, ये याद रखिएगा। इसके बाद अगला फैक्ट है दोस्तों जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। तो जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान को फासिल राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है, फासिल, ठीक है। तो फासिल राष्ट्रीय उद्यान या जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो ये है डिंडौरी में और इसे घुघवा के नाम से भी जाना जाता है, घुघवा राष्ट्रीय उद्यान, घुघवा नेशनल पार्क। अगला पेंच राष्ट्रीय उद्यान। तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है छिंदवाड़ा एवं सिवनी में और इसकी स्थापना हुई थी 1975 में। इसकी स्थापना 1975 में की गई थी और इसे प्रोजेक्ट टाइगर में कब सम्मिलित किया गया, तो उन्नीस सौ बयानवे में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया। इसके बाद है अगला वन विहार राष्ट्रीय उद्यान। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में हुई थी। अगला है सेवन्थ नंबर का पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान नाम से ही समझ में आ रहा है, ये पन्ना जिले में है और इसकी स्थापना 1981 में हुई थी और इसमें प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में शुरू किया गया था। अगला है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। तो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है दोस्तों, तो ये है सीधी में और इसकी भी स्थापना 1981 में की गई थी और यहाँ पे जो प्रोजेक्ट टाइगर है ये 2008 से लागू किया गया है। अगला राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है होशंगाबाद में, ये याद रखिएगा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान होशंगाबाद में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी और इसे प्रोजेक्ट टाइगर में उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में सम्मिलित किया गया था। अगला राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान। ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, तो यह खंडवा में है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था ओमकारेश्वर ज्योतिर्लिंग भी है जो कि खंडवा में है, तो उन्हीं के नाम पे ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान रखा गया इस उद्यान का नाम और इसकी स्थापना 2004 में हुई थी। अगला डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान। तो डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान ये है धार में, 2010-11 में इसकी स्थापना की गई। और बारहवां और आखिरी जो राष्ट्रीय उद्यान है वह है पालपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान। मैंने बता दिया है आपको कि यह श्योपुर जिले में है और इसकी स्थापना 2018 या अगर मंथ पूछेगा तो दिसंबर 2018 में की गई थी, ये याद रखिएगा। अब कुछ फैक्ट है राष्ट्रीय उद्यान से लेके जो हम देखते हैं। पहला, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी most importent क्वेश्चन कि क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है क्षेत्रफल की दृष्टि से कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि जो मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है वही सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ये याद रखिएगा। और ये कहाँ है? तो यह मंडला में है। फिर मैंने आपको ऊपर बताया कि 1933 में इसे अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था और 1955 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया था। इसका जो क्षेत्रफल है दोस्तों 940 वर्ग किलोमीटर है। कई बार डिजिट भी पूछ देता है, आंकड़े पूछ देता है एग्जाम में, तो आपको याद रखना है क्षेत्रफल 940 वर्ग किलोमीटर। अगला फैक्ट है हालो एवं बंजर घाटी। तो हालो एवं बंजर घाटी है ये किस राष्ट्रीय उद्यान में है? तो ये याद रखिए ये भी कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में है। हालो एवं बंजर घाटी कहाँ है? तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में है। इसके बाद अगला है दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान। तो सबसे बड़ा हमने पढ़ लिया, अब सबसे छोटा, तो सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान या फासिल राष्ट्रीय उद्यान। और यह कहाँ है? तो यह है डिंडौरी में। इसका क्षेत्रफल है जीरो दशमलव दो सात वर्ग किलोमीटर। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान जीरो दशमलव दो सात वर्ग किलोमीटर कौन सा है? जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान या फासिल राष्ट्रीय उद्यान। और इसका एक और नाम मैंने आपको बताया था, घुघवा राष्ट्रीय उद्यान। अगला, आगरा मुंबई राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। एन एच थ्री के नाम से इसे जाना जाता है, याद रखिएगा एन एच थ्री। तो मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग यह किस राष्ट्रीय उद्यान से होकर गुजरता है? तो याद रखिएगा माधव राष्ट्रीय उद्यान से यह होकर गुजरता है। और माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो यह शिवपुरी में है। इसके बारे में एक फैक्ट और आपको याद रखना है कि जॉर्ज कैसल भवन, जॉर्ज कैसल भवन, ये क्वेश्चन आया हुआ है कि जॉर्ज कैसल भवन किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में स्थित है? तो माधव राष्ट्रीय उद्यान में जॉर्ज कैसल भवन स्थित है। अगला हम देखते हैं दोस्तों फैक्ट, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान को डुबरी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। और संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो याद रखिएगा संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान है सीधी में। मैंने ऊपर बताया है आपको, सीधी में है। 1981 में इसका गठन किया गया था और 2008 में यहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर लागू किया गया। अगला, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान के बारे में ही ये फैक्ट है कि इसका जो कुछ भाग है, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पे पड़ता है? ये सीधी में है, ये याद रखिएगा। इसका जो कुछ भाग है वह छत्तीसगढ़ में चला गया है, ये याद रखिएगा। इसका कुछ भाग विभाजन के फलस्वरूप सन 2000 में छत्तीसगढ़ का विभाजन हुआ था, तो उसी समय संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान का भी कुछ पार्ट कहाँ चला गया है? छत्तीसगढ़ में चला गया है, जहाँ इसे गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है। तो संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान का नाम छत्तीसगढ़ में गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान है। अगला, शहर के बीचों बीच बसा मध्य प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो याद रखिएगा भोपाल का वन विहार राष्ट्रीय उद्यान शहर के बीचों बीच बसा हुआ है। अगला फैक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों, कि टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो कैलाश संख्याल को टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है दोस्तों। अब हम बात करते हैं प्रोजेक्ट टाइगर की। तो प्रोजेक्ट टाइगर किस किस राष्ट्रीय उद्यान में स्टार्ट है ये मैंने ऊपर आपको बताया है, और कब कब स्टार्ट किया ये भी बता दिया, लेकिन अब हम थोड़ा सा डिटेल में इसको बात करेंगे। तो प्रोजेक्ट टाइगर याद रखिएगा, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया था? 1972। ये भी इंपॉर्टेंट है कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया है, तो 1972 में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आया था। तो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत 1973 में सबसे पहले जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ है? यह उत्तराखंड में है। तो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान से प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी 1973 से। फिर अगर पूछेगा कि मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई और किस राष्ट्रीय उद्यान से की गई, तो मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1974 में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान से किया गया। तो 1974 में कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान पहला राष्ट्रीय उद्यान था जहां पे मध्य प्रदेश में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। अगला, वर्तमान में मध्य प्रदेश में कुल कितने स्थान पे प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है? तो याद रखिएगा कुल सात स्थान पे, सात राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य मिला के जगह है ऐसे हैं जहां पे प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है, जिनमें से छह राष्ट्रीय उद्यान हैं और एक अभ्यारण्य है जो प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित है। अब कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान है, एक बार हमने ऊपर चर्चा कर ली है, एक बार फिर हम देखते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान हैं जो आपके प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित हैं? तो पहला है कान्हा किसली 1974 में सम्मिलित हुआ, पेंच उन्नीस सौ बयानवे में, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ तिरानवे, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार एवं संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान सीधी 2008 में इन्हें प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया या इन राष्ट्रीय उद्यानों में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। अब एक अभ्यारण्य की बात की गई थी कि एक अभ्यारण्य कौन सा है जहां पे प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत हुई है, तो याद रखिएगा दो हज़ार दस ग्यारह में, दो हज़ार दस ग्यारह में रातापानी, रातापानी अभ्यारण्य, रातापानी अभ्यारण्य है, यहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई थी। और ये याद रखिएगा रातापानी अभ्यारण्य है कहाँ पे, तो रातापानी जो अभ्यारण्य है ये है रायसेन जिले में।
रायसेन जिले में रातापानी अभ्यारण्य है, जहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं कि ऐसा कौन सा अभ्यारण्य है या एकमात्र ऐसा कौन सा अभ्यारण्य है जहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई है, तो रातापानी अभ्यारण्य, और ये किस जिले में है? तो रायसेन में है। तो ये आपका राष्ट्रीय उद्यान और प्रोजेक्ट टाइगर कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं पार्ट थ्री में जो आपसे प्रश्न पूछे गए थे उनके उत्तर क्या होंगे। तो पार्ट थ्री के जो उत्तर हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। पहला क्वेश्चन आपका था, मध्यप्रदेश राज्य सचिवालय को किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा, मध्यप्रदेश राज्य सचिवालय को वल्लभ भवन के नाम से जाना जाता है। ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के नाम पे पड़ा हुआ है और ये कहाँ है? तो यह है भोपाल में है। अगला, मध्यप्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आप लोग को पता ही होगा कि नर्मदा नदी मध्यप्रदेश की सबसे लंबी नदी है, जिसे मध्यप्रदेश की जीवन रेखा के नाम से भी जाना जाता है। और यह कहाँ से निकलती है? तो यह अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है। और अमरकंटक किस जिले में आता है? तो अनूपपुर जिले में आता है। अगला है, मध्यप्रदेश के किस शहर का पुराना नाम पद्मावत था? तो याद रखिएगा, ये इतिहास से क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश के इतिहास से। तो मध्यप्रदेश का जो ग्वालियर शहर है, ग्वालियर शहर का पुराना नाम पद्मावत था। अगला, मध्यप्रदेश के किस जिले में आन आम अनुसंधान केंद्र स्थित है? तो ये याद रखिएगा, जो रीवा है, रीवा में गोविंदगढ़ करके एक जगह है, तो वहाँ आम अनुसंधान केंद्र स्थित है। कहाँ पे? गोविंदगढ़ में। गोविंदगढ़ में आम अनुसंधान केंद्र है और ये किस जिले में स्थित है? तो यह रीवा जिले में आता है। फिर अगला है, मध्यप्रदेश का कौन सा जिला मुर्गियों की एक विशेष प्रजाति कड़कनाथ के लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिएगा, झाबुआ जिला। मध्यप्रदेश में झाबुआ ऐसा जिला है जो कड़कनाथ मुर्गियों के लिए प्रसिद्ध है। याद रखिएगा, अभी कड़कनाथ मुर्गे के लिए या इसके राइट्स लेने के लिए मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच में विवाद भी हो रहा था कि इसके जीआई टैग किस राज्य को दिया जाना चाहिए, इसमें काफ़ी विवाद था। फिर अंत में मध्यप्रदेश ने ऐसे आधार पेश किए जिससे यह साबित हो गया कि कड़कनाथ मुर्गे की उत्पत्ति सर्वप्रथम मध्यप्रदेश में हुई, इसलिए इसका जीआई टैग जो है मध्यप्रदेश को मिला। अगला है, मध्यप्रदेश राज्य के पहले लोकायुक्त कौन थे? तो यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो पीवी दीक्षित, श्री पीवी दीक्षित थे। 1981 में इन्हें मध्यप्रदेश का पहला लोकायुक्त होने का गौरव प्राप्त हुआ।
अगला है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ये याद रखिएगा एम हिदायतुल्ला, मोहम्मद हिदायतुल्ला मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। और मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय कहाँ है? तो जबलपुर में है, ये याद रखिएगा। अब अगला है महत्वपूर्ण प्रश्न जो हम हर सीरीज में देते हैं, तो इसमें आपको ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न दिए जा रहे हैं जो कभी ना कभी किसी न किसी एग्ज़ाम में आए हुए हैं। ये प्रश्न आपके किसी न किसी पेपर से उठा के ही आपको दिए जा रहा है और इनके आने की संभावना भी अधिक रहती है। तो हर बार हम सात प्रश्न देते थे, इस बार आपको हम दस प्रश्न की सीरीज़ अब दे रहे हैं, जिससे आप लोग का ज़्यादा से ज़्यादा मध्य प्रदेश की प्रैक्टिस होती रहे। और इनका आपको कमेंट बॉक्स में जितने भी आंसर आपको बन रहे हैं, कमेंट बॉक्स में इनको, इन आंसर को आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। एक बार क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ। पहला है, जय विलास पैलेस मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? दूसरा, मध्य प्रदेश के सर्वाधिक जिले किस राज्य के साथ सीमा साझा करते हैं? तो यहाँ याद रखिएगा सर्वाधिक जिले की बात हो रही है, सर्वाधिक लंबी सीमा की बात नहीं हो रही है। दूसरा, तीसरा है, नवरात्रा मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में अविवाहित लड़कियों द्वारा किए जाने वाला नृत्य है? अगला, मध्य प्रदेश का अलीराजपुर जिला कब व किस जिले से पृथक करके बनाया गया था, जो कि हमने पिछले वीडियो में पढ़ा हुआ है। अगर आपको नहीं पता तो पिछला वीडियो आप देख सकते हैं। अगला, लाला हरदौल की कहानी या हरदौल की मनौती मध्य प्रदेश के किस स्थान में प्रसिद्ध है? अगला, मध्य प्रदेश के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे? अगला, मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? अगला है, मध्य प्रदेश के उच्चतम चोटी का क्या नाम है? अगला, भूर सिंह बारह सिंघा शुभंकर या लोगो, शुभंकर को लोगो बोलते हैं, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान का आधिकारिक शुभंकर है? और ये लास्ट क्वेश्चन आपका है, दसवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस प्रसिद्ध व्यक्ति को बुलेट या गोली के नाम से जाना जाता है? तो यह आपका आज का वीडियो दोस्तों समाप्त हुआ। उम्मीद है आप लोग इसे अच्छे से पढ़ रहे होंगे। अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और आप नीचे दिए गए लिंक में भी हमको फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।